मुंबई में सल्मान खान के घर के बाहर हुई फाइरिंग मामले में महराष्टरा के सी एम एकनात्ट शिंदे ने आज बॉलिवोड एक्टर सल्मान खान से फोन पर बात चीत की है मुंबई के बांदरा में अभिनेता सल्मान खान के आवास के बाहर दो अग्यात लोगों के गोली बारी किये जाने के बाद महराश्ट्रा के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने सल्मान खान से टेलीफोन पर बात चीत की मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने मुंबई पुलिस कमिशनर से चर्चा की और सल्मान खान की सुरक्षा बढ़ाने का सुझाव दिया इस वक्त सल्मान खान के घर के बाहर भारी पुलिस बल और फोरेंसिक टीम मौजूद है और जाच जारी है सल्मान खान के घर के बाहर हुई गोली बारी को लेकर विपक्ष ने राज्य की एकनाथ शिंदे सरकार को घेरा है गोली बारी पर सांसद संजे राउट से लेकर प्रियंका चतुवदी और कॉंग्रेस की वर्षा गायक वार्ड ने सीएम शिंदे पर जम कर निशाना साधा है और कानून व्यवस्था को लेकर सवाल खड़े किये है 58 वर्षिय सल्मान खान सयुक्त परिवार के साथ रहते हैं इसमें उनके माता पिता, भाई और उनके रिष्टेदार शामिल है वे उपनगरिय उत्तर पश्चिम मुंबई के सुरम में बांदरा समुध तटक्षेत्र में एतिहास एक गैलक्सी अपॉर्टमेंट में रहते हैं राजस्थान में 1998 में काले हिरन के शिकार की घटना के बाद कई सालों से सलीम खान और सल्मान खान को लौरेंस बिष्णोई गिरोव से जान से मारने की धमकियम मिल रही है 2022 में अपने घर के पास सुबह की सेर के दोरान सलीम खान को एक नोट मिला, इसमें लिखा था सलीम खान, सल्मान खान बहुत जल्दी आपका मूसे वाला जैसा हाल होगा गौर तलब है कि पंजाबी रैपर सिद्धू मूसे वाला की 29 मई 2022 को उनके घर के पास गोली मारकर हत्या कर दी गई थी सल्मान खान को मिली धमकियों के बाद पुलिस ने उनकी सुरक्षा को बढ़ा दिया है उन्हें बंदूक के लाइसेंस के लिए परमिट जारी किया है पिछले साल अभिनेता ने अतिरिक्त सुरक्षा के रूप में एक नई बुलेट प्रूफ एस यूवी खरीदी थी